हेलो एवरीवन, आप लोग के अपनी चैनल Payal cooking में बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आज मैं फिर से टेस्टी मटर और मशरूम की सब्ज़ी लेके आई हूँ और ये ठंड के दिन में बहुत अच्छी लगती है और एक बार आप बना के ज़रूर ट्राई करें और पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करें। मटर मशरूम बनाने के लिए सबसे पहले मैंने मशरूम लिया और उसको अच्छे से धो लिया है और धो के फिर काटेंगे। इसके ऊपर वाला वो भाग को हम निकाल देंगे, वो बिल्कुल भी नहीं गलता है, चाहे आप कुकर में बनाओ या कढ़ाई में बनाओ, इसलिए उस पार्ट को अलग कर देंगे। फिर अपने हिसाब से मतलब काट लेंगे। और दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैं चौकर में डाल के चौक करके बारीक चौक कर लेना है। आप चाहे तो चाकू से भी काट सकते हैं। फिर दो छोटे साइज़ का मैं टमाटर ली हूँ और इसका प्यूरी बनाएँगे। प्याज को तो हम चौक करेंगे क्योंकि चौक करने से इसकी टेस्ट अच्छी आएगी। और कुछ अदरक और चार पांच लहसुन की कलियाँ और फिर धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, ये सब मसाला जो हल्दी पाउडर सब डाल के हम अच्छा पेस्ट बना लेंगे। और फिर कढ़ाई को हम गर्म करेंगे, उसमें थोड़ा जीरा डालेंगे, कुछ खड़े मसाले, फिर सरसों का तेल डाल के अपने पसंद से किसी भी ऑयल में बना सकते हैं। मैं सरसों का तेल ही डाल रही हूँ। सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है इसलिए। फिर बारीक कटी हुई प्याज इसमें डाल के हम चलाएंगे। फिर प्याज को हम थोड़ा गुलाबी होने तक भून लेंगे। और फिर इस मसाले को हम इसमें डाल के और पकाएंगे। देखिए ऐसे। और ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। एक बार आप इस तरह बना के ज़रूर ट्राई करें। मटर मशरूम की सब्ज़ी कुकर में कैसे बनाएं ये भी मेरे चैनल पे है, आप एक बार वो भी ट्राई कर लें। जब देखें कि मसाले से तेल अलग हो रहा है, इस स्टेप पे हम मटर डाल देंगे क्योंकि हमारा मटर फ्रोजन नहीं है, ताज़ा मटर है और थोड़ा सा टाइट मटर है आजकल आ रहे हैं, इसलिए इसको अभी डाल देंगे। और डालने के बाद इसको ढक के पकाएंगे, नहीं तो अगर फ्रोजन मटर आपके पास हो तो आप मशरूम के साथ ही डालें। फिर ऐसे पका लेंगे और चला के, और अब देख रहे हैं तो अब मशरूम को भी हम डाल देंगे क्योंकि मशरूम भी हम फ्राई नहीं किए हैं, डायरेक्ट इसी में हम मशरूम को भी पकाएंगे। मशरूम तो हमारा जल्दी पक जाता है मटर के अपेक्षा। इसको भी ढक के पकाएंगे। फिर मसलदानी को धो के थोड़ा सा पानी डाल देंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालें, हम मतलब सूखी सब्ज़ी बना रहे हैं। अगर आप ग्रेवी वाला बनाएं तो आप भूनने के बाद आप ग्रेवी डाल सकते हैं। फिर देखिए इतने स्टेप पे मटर को मतलब हमको सॉफ्ट करना है, मशरूम तो ऐसे भी सॉफ्ट हो जाता है। फिर मसाले में हम गर्म मसाला नहीं डाले थे, गर्म मसाला हम लास्ट में ऐड करेंगे और थोड़ा सा कसूरी मेथी भी डाल देंगे। ये सब्जी में जान लेके आती है, बहुत टेस्टी लगता है। फ्लेवर के लिए कसूरी मेथी आप डालें, अगर हो तो, नहीं डालें तो भी कोई बात नहीं। आजकल हरी धनिया पत्ती डाल के गार्निश करें। फिर हरी मिर्चा में चिरा लगा के मैं गार्निश कर ले रही हूँ। अब एक एक ज़रूरी बात, मटर चेक कर लेंगे। फिर इसके साथ।
और देखिए सब्ज़ी कितनी लाजवाब बनी है और एक बार ऐसे बना कर ट्राई करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। Thank you.